यह है दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एसएसबी की जो joining के रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, पूछे जा रहे हैं ssc gd candidate द्वारा कि एसएसबी की joining कब तक होगी। तो इस वीडियो में आज हम बताएंगे कि एसएसबी की joining कब तक होने के चांसेस हैं, ठीक है। और जो बीएसएफ की होगी, ऐसे आपको पता सीआईएसएफ की होगी, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, इनके भी joining प्रोसेस धीरे धीरे स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन बीएसएफ और सीआईएसएफ की आर सॉरी सीआरपीएफ की आ रही है। लेकिन बीएसएफ की ऐसे अगर बात की जाए, कुछ स्टेट्स जैसे होगी गुजरात होगी, असम हो गया, बिहार की बात की जाए, आपकी पंजाब तेलंगाना की बात की जाए, ठीक है, तो इन स्टेटों में अभी तक बीएसएफ की joining लेटर नहीं पहुंचे हैं, ठीक है। उसके पीछे रीज़न क्या है, तो रीज़न की अगर बात की जाए, देखिए कि हर एक स्टेट में joining लेटर धीरे धीरे आएंगे, ठीक है। कुछ स्टेट्स में आना, कुछ कैंडिडेट्स के आ चुके हैं वहाँ पे, हो सकता है कि कुछ एरिया जो है रूरल से बिलोंग करता हो, वहाँ पे पोस्ट ऑफिस के थ्रू आप सभी को पता लेटर आ रहे हैं, तो दो चार दिन आपके हो सकता है कि आगे चले जाएं। कुछ कैंडिडेट्स का कोई ऐसे फ्रेंड है, उसका joining लेटर आ चुका होगा, आपका नहीं आया होगा, आप सोच रहे होंगे कि मेरा अभी तक नहीं आया, कि उसका आ गया, फ्रेंड का आ गया मेरा, ठीक है, आपका भी joining लेटर आ जाएगा। देखिए एक बात मेरी देखिए, आप सभी की फाइनल सिलेक्शन हुई है, ठीक है, आपका joining लेटर आएगा, ठीक है। जो जैसे मैंने आपको बताया कि जो एक कैंडिडेट्स है जम्मू से, ठीक है, मुझे कमेंट कर रहा था कि सर मेरी joining है एक अप्रैल को पंजाब सेंटर होशियारपुर में, ठीक है। तो वहीं से सेम एक पंजाब से कमेंट आया हुआ था, ठीक है, कि हमारा अभी तक वहाँ पे joining लेटर नहीं सर बीएसएफ का नहीं पहुँचा है। इस कैंडिडेट्स की पंजाब सेंटर में joining है, जबकि पंजाब वाला जो कैंडिडेट है उसका अभी तक joining लेटर नहीं पहुंचा। तो अब बात को देखिए ना, समझिए ना, ठीक है, ऐसे ही प्रोसेस होता है। कुछ स्टेट्स में आ चुका है और कुछ में अभी तक नहीं आया हुआ है, ठीक है। अब बात की एसएसबी की joining की, जैसे सीआरपीएफ की होगी, बीएसएफ की होगी, हो सकता है कि आपकी जैसे आईटीबीपी या सीएसएफ और एसएसबी इन तीनों की joining इकट्ठी लेटर आना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। इस महीने की मार्च की एंडिंग तक आप मान सकते हो कि joining सभी बच्चों की आ जानी चाहिए, ठीक है। अगर मार्च में नहीं आते हैं, मार्च में तो आने के फुल चांसेस हैं, पंद्रह अठारह तारीख के बाद हो सकता है दस पंद्रह तारीख तक आपकी joining धीरे धीरे आना स्टार्ट हो जाए, क्योंकि अभी तक आप देखोगे बीएसएफ और सीआरपीएफ के सभी कैंडिडेट्स के अभी तक joining लेटर नहीं आए हुए हैं। कुछ स्टेट्स में आ चुके हैं, कुछ में अभी तक नहीं पहुंचे हैं। आप फिर खुद सोचिए ना कि अगर अभी तक बीएसएफ और सीआरपीएफ के joining लेटर नहीं इशू किए गए हैं पूरे हर एक कैंडिडेट्स के, तो एसएसबी की ट्रेनिंग थोड़ा प्रोसेस स्टार्ट लेट ही होगा, क्योंकि अगर इन कैंडिडेट्स का स्टार्ट होता है फिर धीरे धीरे करके आगे कंटिन्यू चलेगा अलग अलग, ठीक है। तो आप थोड़ा वेट कीजिए, बहुत ही जल्द आपको अपनी ज्वाइनिंग लेटर देखने को मिल सकते हैं। आपकी सिलेक्शन हुई है, आपकी ज्वाइनिंग भी ज़रूर आएगी, ठीक है। आप अपनी सेहत का ध्यान रखिए, बढ़िया खाई पिए, ठीक है। आप कोशिश कीजिए कि सुबह थोड़ी बहुत ही रनिंग कीजिए ताकि आप जब ट्रेनिंग सेंटर में जाएँ, आपको वहाँ तकलीफ़ ना हो, कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बाइक शाइक थोड़ा कम ही आप यूज़ कीजिए अभी, ठीक है। हो सके तो घर पे ज़्यादा रहिए, ठीक है, बाहर कम ही निकलिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि आप जब वहाँ पे जाओगे ट्रेनिंग सेंटर में तो आपको वहाँ पे मेडिकल किए जाएगा फिर से। तो ऐसा ना हो कि वहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, तो ठीक है, अपना थोड़ी सेहत का ध्यान रखिए, स्पेशली जब तक आप ट्रेनिंग सेंटर में ना पहुँचे। आप ट्रेनिंग सेंटर में चले जाओगे फिर आपको कोई टेंशन नहीं रहेगी, आपका मेडिकल हो गया, then आपका ट्रेनिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया, ठीक है। जो डॉक्यूमेंटेशन होगा, जो जो आपको मांगा जाएगा, ठीक है, सब कुछ प्रोसेस जब कंप्लीट हो जाएगा तो आराम से अपनी ट्रेनिंग कीजिएगा। ट्रेनिंग के बाद अपनी अपनी जो पोस्टिंग होगी आपके पास, ठीक है, उसके आराम से अपनी जॉब कीजिए, ठीक है। फ़िलहाल अभी जो टाइम है, अभी आप महीना मान के चलो, डेढ़ महीना मान के चलो, जब जब तक आप घर पे हो, थोड़ा अपनी सेहत का अच्छी तरह ध्यान रखिए, ठीक है। आगे पीछे कम ही जाइए, निकलिए घर से जितना हो सके, अगर ज़रूरी हो तभी घर से निकलिए, अदरवाइज़ कोशिश कीजिए कि अपने घर पे ही रहिए, ठीक है, बाहर कम ही निकलिए दोस्तों, ये मेरी आपसे सलाह है एक, ठीक है। जितनी कोशिश आपकी हो सके आप घर पे रहने की कोशिश कीजिए। सुबह ऐसे वॉक के लिए जा सकते हो, रनिंग के लिए जा सकते हो, सुबह जॉगिंग के लिए जाइए, लेकिन बाइक का इस्तेमाल कम कीजिए। अब आपके लास्ट डेज़ हैं, कुछ ही अपनी फैमिली के साथ अच्छी तरह स्पेंड कीजिए, जो आपके पास जो टाइम है, महीना पंद्रह बीस दिन, ठीक है, जितना भी टाइम है आपके पास अभी, तो ठीक है। जय हिंद। ऐसे किसी की का भी ज्वाइनिंग लेटर आता है या कोई अपडेट आती है दोस्तों, तो मैं आपको बहुत जल्द बता दूंगा, ठीक है। अगर आपका ज्वाइनिंग लेटर आ चुका है तो मुझे कमेंट में बताना। जय हिंद।